पिछले कई दिनों से बिहार में मौनसून कमजोर बढ़ रहा था और कहीं कहीं छिटपुट बारिश हो रही है। लेकिन अब मौसम का मिजाज एक बार फिर से बदलने की उम्मीद है। कल यानी 12 सितंबर से बिहार की कई जगों पर भारी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। बिहार में भारी बारिश का सिलसिला अगले 3-4 दिनों तक देखने को मिल सकता है। पटना स्थित मौसम विज्ञान केंदर के वैज्ञानिक एसके पटेल ने बताया कि 17 सितंबर से मौनसून की विदाई शुरू हो जाएगी। उसके पहले बिहार में अच्छी बारिश होगी। फिलहाल आज बिहार के 26 जिलों में मध्धम बारिश का आसार है। आज 26 जिलों के एक या दो जगहों पर हलके से मध्धम स्तर की बारिश होने की संभावना है। लेकिन कल यानी 12 सितंबर से बिहार के कई जिलों में भारी बारिश का पूर्वानुमान है। जब मौनसून एक्चिव होता है तो ठनका गिरने का खत्रा भी बढ़ जाता है। सीवान, सारण, सीतामधी, शिभर, मुजफरपुर, वैशाली, मधुबनी, दर्भंगा, समस्तिपुर, पटना, भोजपुर, बकसर, अर्वल, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, गया, नवादा, नालंदा, जहानाबाद, शेकपुरा, लखी स्राय और बेगुस्राय जि 10 सितंबर तक के आंकड़ों के अनुसार बिहार में अभी भी सामान्य से 27 फीस्दी कम बारिश हुई है, सबसे ज्यादा बारिश की कमी मधुबनी और सारण में 52 फीस्दी की है, जबकि सहरसा में 50 फीस्दी, वैशाली और दर्भंगा में 49 फीस्दी, समस्तिपुर में 48 फीस यहां सामान्य से 17 फीस्दी ज्यादा बारिश हुई है, जबकि अर्वल औरंगाबाद में 2 फीस्दी और शेकपुरा में सामान्य से 1 फीस्दी ज्यादा बारिश हुई है,